भुपाल के लाल परेड मेदान में 47 वे 37 तरता दिबस समहारों में तुरंगा फेराया क्या, दुजार रुहर करके सीम ने उपन जीप में परेड की सलामी ली कारकर में पुलिस और होंगाड जमानों को सम्मानिक किया गया। साथी भुपाल के शौर इसमारक पहुँचकर श्रहीदवा, करानतकारियों को श्रधांजविदी समहारों में सीम शीवराच ने कहा कि करानतकारियों के त्याग तपस्या और बलिदान के कारण भारत आसाथ हुआ है। भारत 370 समात करके एक देश में दो विधान, दो निसान, दो प्रधान नहीं चलेंगे के संकल्ब को पूरा किया गया है। मेरे प्रधेश बासियों, मेरे भाईयों और बहनों, मेरे बेटे बेटियों, ये देश भारत माता हमारी ने केबल जमीन का तुक्रा नहीं है। और अटेल जी ने जो सब्द कहे थे अपनी भारत माता के लिए वो आज आज़ाजी का मुझे याद आ रही है। ये देश हमारे ने केबल जमीन का तुक्रा नहीं है। जीता जाकता राश्व पुरु से हिमाले इसका मस्तिस्क है। गौरी संकर इसकी सिखा है। पंजाब और बंगाल इसको दो विसाल बाहू है। दिली दिल है। बिंधाचल कटी है। नर्मदा करधनी है। और विघात और पस्ट विघात इसकी दो विसाल जंगाए है। कन्या कुमारी इसके पंजे हैं। सागर इसके चरण पखारता है। सूरज और चंद्रमा इसकी आरती उतारते हैं। ये अर्पन की भूमी हैं। ये तर्पन की भूमी हैं। ये सूरों की भूमी हैं। ये वीरों की भूमी हैं। ये रिसियों की भूमी हैं। महिर्षिकों की भूमी हैं हम जिएंगे तो इसके लिए और अगर कभी मरना पड़ा तो मरेंगे भी इसके लिए